आज की यह वीडियो समाजशास्त्र यानी सोशियोलॉजी की महासंग्राम होने वाली है। मैं गारंटी ले सकता हूं पूरे यूट्यूब पर आपको आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन बताने वाला हूं आपको कहीं नहीं मिलेंगे, क्योंकि यह वीडियो रामबाण होने वाली है, क्योंकि इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो पिछले कई सालों में, दो तीन सालों में लगातार पूछे जा चुके हैं और इस बार भी आपकी परीक्षा में आने वाले वही सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है। तो ये वीडियो अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो आपको माइक लाल कोई पैदा नहीं जो आपको परीक्षा में फेल कर सके, क्योंकि लगभग नाइनटी परसेंट जो प्रश्न है इसी वीडियो से आने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो मैंने इतना ज्यादा मेहनत किया है, इतने ज्यादा हार्ड वर्क करके क्वेश्चन तैयार किए हैं और उसका तैयार उत्तर भी तैयार किया है जो कि आपसे हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते, आप खुद ही प्रूफ के साथ इस वीडियो में देखेंगे। तो बिना देरी किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। और मैं आपको बता दूं पूरे यूट्यूब पर यह पहली ऐसी वीडियो है जिसमें पूरा इस मतलब पूरा का पूरा समाजशास्त्र इंक्लूडेड है, ठीक है, जो जो आपकी परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं। देख लीजिए, प्रूफ देख लीजिए, प्रथम वर्ष है, सेमेस्टर आपका प्रथम है, सब्जेक्ट आपका देख ही रहे समाजशास्त्र, प्रश्न पत्र का नाम जरूर मैच कर लीजिएगा, समाजशास्त्रीय मूलभूत अवधारणाओं का परिचय। ये भारत के सभी विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है जहां पर इसकी परीक्षा होने वाली है, ठीक है, समाजशास्त्रीय मूलभूत अवधारणाओं का परिचय। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो पहला प्रश्न है कि समाजशास्त्र से आप क्या समझते हैं या समाजशास्त्र से आपका क्या आशा है, इसकी परिभाषा दीजिए तथा इसकी विवेचना कीजिए, ठीक है। ये प्रश्न आ सकता है या फिर अथवा करके आपको ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है कि समाजशास्त्र को समाज के अध्ययन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, इस कथन की विवेचना कीजिए। तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, एक भी पॉइंट अगर आप मिस करेंगे तो आप बाद में जरूर पछताएंगे, क्योंकि हमने ये बहुत ही हार्डवर्क के वीडियो तैयार की, बहुत ही मेहनत करके, ठीक है। उत्तर लिखेंगे कि मनुष्य ने अब तक स्वयं के अध्ययन के प्रति कम रुचि रखी, यानी कि अपने ऊपर अध्ययन के लिए उसने कम रुचि रखी है। प्रारंभ से उसने यानी कि मनुष्य ने विभिन्न वस्तुएं जो हैं, घटनाओं हैं, उनके अध्ययन पे अधिक रुचि प्रदर्शित की है, मतलब स्वयं के अध्ययन पे इतना, इतना ज्यादा फोकस नहीं किया, लेकिन जो समाज की विभिन्न वस्तुएं हैं, जो घटनाएं हैं, उन पे बहुत ज़्यादा अध्ययन किया और उसमें इंटरेस्ट दिखाया, यानी कि उसमें रुचि प्रदर्शित की है, ओके, शास्त्र के अंतर्गत, ठीक है, समाज में, ओके। और इसी कारण प्राकृतिक विज्ञान के विषयों की व्यवस्थित स्थापना पहले से हुई, जबकि सामाजिक विज्ञान उस क्रम में बाद में आए। समाजशास्त्र अब तक विकसित सामाजिक विज्ञानों की श्रृंखला में अंतिम कड़ियों में से एक है, यानी कि सबसे लास्ट में है, ठीक है, यानी कि सबसे नीचे वाला, आप लोग कह सकते हैं कि सबसे नीचे वाली एक कड़ी है, या फिर सबसे नीचे वाला एक जीने, मतलब कि जो आप लोग देखते हैं जीना नहीं होता है घर का, वो सबसे पहले वाली सीढ़ी है, एक तरीके से ऐसे बोल सकते हैं, ओके। अगला प्रश्न, मतलब कि अगला पॉइंट है इसी में का कि समाजशास्त्र का विकास एक विशिष्ट विषय के रूप में उन्नीस सौ अड़तीस में प्रारंभ हुआ। ध्यान से सुनेंगे, इसका जो स्टार्टिंग है विकास वो कब से शुरू हुआ, उन्नीस सौ अड़तीस से प्रारंभ हुआ, जबकि फ्रांस के प्रमुख जो हमारे समाजशास्त्री हैं जिनको फादर ऑफ सोशोलॉजी कहा जाता है, अगस्त काम्टे ने सर्वप्रथम इस नवीन शास्त्र को समाजशास्त्र नाम दिया था। इस बात को ध्यान रखेंगे। सबसे पहले तो आपको एक पॉइंट जरूर ध्यान रखना, समाजशास्त्र यानी कि सोशोलॉजी का पिता जो है वो अगस्त काम्टे को कहा जाता है, ठीक है, जो कि फ्रांस के हैं, ओके। और इन्होंने ही सबसे पहले न इस शास्त्र को समाजशास्त्र का नाम दिया है। इसी कारण काम्ट को समाजशास्त्र का जनक यानी फादर ऑफ सोशोलॉजी कहा जाता है। समाजशास्त्र एक पृथक विषय के रूप में अध्ययन विषय में, ठीक है, अध्ययन विषय के रूप में अध्ययन विश्व में सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका में 1876 में, फ्रांस में अठारह में, ग्रेट ब्रिटेन में 1907 एवं भारत में 1914 में आरंभ हुआ। ध्यान से सुनेंगे आप सभी। समाजशास्त्र की जो शुरुआत है वो अमेरिका में अठारह में हुई, फ्रांस में अठारह में हुई और ब्रिटेन में 1907 में हुई, और जो भारत में जब आया तो वो सन था 1914 में समाजशास्त्र आया, ठीक है, इसका प्रारंभ माना गया। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रकार का भी प्रश्न हो सकता है कि भैया कि फ्रांस में समाजशास्त्र की स्टार्टिंग कब हुई, संयुक्त राज्य अमेरिका में कब हुई, भारत में कब आया, तो आपके समस्त यहाँ पर सन भी दिए गए, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे इसके बारे में और भी डिटेल में उत्तर प्रस्तुत है, आप पढ़ लीजिएगा। बेसिक परिचय हम आपको बता रहे हैं और कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन पे हम फोकस करेंगे। ये हाई लेवल का प्रश्न है, तैयार जरूर करके जाइएगा, आने की पूरी की पूरी उम्मीद है। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही पॉपुलर है, प्रश्न आता ही आता है और आपको जानना भी चाहिए वैसे भी, ठीक है। समाजशास्त्र जो शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ बताइए, ठीक है। तो समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी जो है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, ध्यान से सुनेंगे, दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला जो शब्द है वो है सोसियस, ठीक है, सोसियस जो कि लैटिन भाषा से है और जिसका मतलब होता है समाज और, ठीक है, समाज। और वहीं पर दूसरा शब्द है लोगस जो कि ग्रीक भाषा से है, जिसका अर्थ होता है शास्त्र या विज्ञान, यानी कि सोशोलॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है, सोसियस प्लस लोगस, जिसमें सोसियस का अर्थ है समाज तथा लोगस का अर्थ है शास्त्र। इस बात को ध्यान रखेंगे या फिर विज्ञान कह सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ है समाज शास्त्र या समाज का विज्ञान। अतः समाजशास्त्र का अर्थ समाज में व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध अध्ययन के अध्ययन से लिया जाता है, यानी कि किसी भी समाज को एक व्यवस्थित ढंग से या फिर क्रमबद्ध स्टेप बाय स्टेप अध्ययन करने के लिए इसका प्रयोग किया गया, फिर इसमें इसी का यूज हुआ है, ठीक है। तरह आपको अगला प्रश्न देखने को मिल सकता है कि समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए। तो समाजशास्त्र की परिभाषा वो बहुत सारे विद्वान ने अलग-अलग अपने अनुसार परिभाषा दी है, तो चलिए जानते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा समाजशास्त्र का स्पष्ट अर्थ स्पष्ट करने की दृष्टि से विभिन्न विद्वानों ने समय-समय पर विचार व्यक्त किए हैं। समाजशास्त्र क्या है, इसके बारे में विभिन्न समाजशास्त्रियों के अलग-अलग मतभेद है, तो चलिए जानते हैं। तो पहला जो मतभेद है ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, आप सभी के लिए।
पहला जो कवि है जिनका नाम है वार्ड। वार्ड एक प्रमुख समाजशास्त्री हैं। इन्होंने समाजशास्त्र की परिभाषा दी है कि समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है। बस इन्होंने इतना ही कहा कि sociology is the science of society, समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है, यानी कि इसके अंतर्गत इसी का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, समाज का। और वहीं पर गिन, ठीक है, गिंडेक्स, गिंडेक्स जो प्रमुख समाजशास्त्री, इन्होंने कहा कि समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक पद्धति है या फिर अध्ययन है, ठीक है। ओडम के अनुसार, ओडम प्रमुख विद्वान, इन्होंने कहा समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाज का अध्ययन करता है, यानी कि समाजशास्त्र वह चीज़ है जो समाज यानी कि जहाँ पर लोग रहते हैं, ठीक है, उस चीज़ का अध्ययन करता है कि कैसे क्या होना चाहिए, क्या रीति है, क्या रिवाज है, क्या धर्म है, क्या नहीं है, कैसे आचरण है, ये सब चीज़ उसमें अध्ययन की जाती है किसी भी समाज में, ठीक है, समाजशास्त्र के माध्यम से, ये ओके। और भी बहुत सारी परिभाषाएँ हैं, आप अगली परिभाषा भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा जो आपको बेटर लगे इनमें से वो तैयार कर लीजिएगा। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, समाजशास्त्र की परिभाषा या फिर समाजशास्त्र का अर्थ या फिर वो भी जो ऊपर प्रश्न बताया था, इनमें से एक प्रश्न पक्का आएगा ही आएगा, तय है। अगला प्रश्न बहुत ही हाई लेवल का प्रस्तुत होने जा रहा है, जिसको बारे में आपको ध्यान से सुनना कि समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र में संबंध को स्पष्ट कीजिए। तो ध्यान से सुनेंगे, समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र में संबंध आपको बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये साबित होगा आपके एग्जाम में। इसका उत्तर लिखना कि अर्थशास्त्र मनुष्य के आर्थिक व्यवहार का अध्ययन करता है। यहाँ यह भी जानना आवश्यक है कि आर्थिक व्यवहार किसे कहते हैं। अपने ठीक है सीमित साधनों से अपने असीमित इच्छाओं का अधिकाधिक संतुष्ट करने के लिए किए गए मानव व्यवहार को ही आर्थिक व्यवहार कहा जाता है, ठीक है। यानी कि मान लीजिए कि आपकी जो सुविधाएँ हैं या फिर आपके साधन हैं वो लिमिट है, ठीक है, और आप चाह रहे हैं कि मान लीजिए कि हमारा जो हमारी जो सुविधाएँ वो अनलिमिटेड हो जाए और भी अच्छी फैसिलिटी मिले, तो वहाँ पर आपको आर्थिक यानी कि फाइनेंशियली स्ट्रांग होना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपको अच्छी सुविधाएँ और असीमित सुविधाएँ मिल पाएंगी, ठीक है। और धन मनुष्य को संतुष्टि का एक आर्थिक साधन भी है, ठीक है। मनुष्य एक तरीके से बताया ये भी गया कि मनुष्य के पास अगर धन है, ठीक है, तब वो लगभग लगभग संतुष्ट है, ठीक है। तो वही बताया गया मनुष्य मतलब धन मनुष्य की संतुष्टि का एक आर्थिक साधन भी है, अतः धन के उत्पादन वितरण का उपभोग से संबंधित मानव व्यवहार का अध्ययन अर्थशास्त्र करता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, धन के उत्पादन, कितना उत्पादन हुआ, कितना बांट रहा है, कितना उपभोग कर रहा, ठीक है, उससे संबंधित मानव व्यवहार का अध्ययन अर्थशास्त्र ही करता है, ठीक है। इसी तरह आप पढ़ लेंगे इसके बारे में। और वहीं पर दूसरी पर मतलब की है समाजशास्त्र के सामाजिक संबंधों के विभिन्न स्वरूपों, प्रतिमानों, सामाजिक संरचनाओं, विभिन्न प्रकार की संस्थाओं और समूहों तथा अंतर संबंधों, रीति रिवाज, प्रथाओं, रूढ़ियों आदि का अध्ययन करता है समाजशास्त्र, ठीक है। कुल मिला के रुपयों, पैसा, धन, आर्थिक चीज़ें अर्थशास्त्र मैनेज करता है और समाज की जो रीति रिवाज हैं, प्रथाएं हैं, रूढ़ियाँ हैं, ठीक है, संस्थाएं, इन सभी का अध्ययन समाजशास्त्र करता है, ठीक है। तो ये रहा सिंपल सा और बेसिक सा परिचय, ठीक है। ये गारंटी है, ये प्रश्न या फिर अभी दूसरा प्रश्न दिख रहा है आपको, ये प्रश्न।
समाजशास्त्र या अर्थशास्त्र में अंतर या संबंध बताइए, या फिर समाजशास्त्र, मानवशास्त्र तथा राजनीति शास्त्र, इतिहास, ठीक है, इनमें संबंध बताइए, ये प्रश्न जरूर आएगा। तो आप समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मानवशास्त्र, समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, इतिहास शास्त्र, इन सभी में अंतर आपको और संबंध तैयार कर लेना है। गारंटी क्वेश्चन की मैं दे रहा हूँ, अगर ना आएगा ना तो आप हमें गालियाँ दीजिएगा कमेंट में, गारंटी बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। समाजशास्त्र, मानवशास्त्र, राजनीति और अर्थशास्त्र और इतिहास, इन तीनों में अंतर और संबंध, ठीक है, इन सभी में आपस में तैयार जरूर कर लीजिएगा, पक्का आएगा, इनमें से क्वेश्चन फंसेगा। बाकी उत्तर आप सभी के नीचे एक्सप्लेन किया गया है, आप पढ़ लीजिएगा, बहुत ही हाई लेवल का है। मेन क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, उसका उत्तर प्रोवाइड कर रहे हैं, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन करने का समय है नहीं, इसलिए हम आपको मेन मेन टॉपिक यानी कि मेन मेन क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया, समाजशास्त्र के बारे में आपने जान लिया, अब कुछ समाज के बारे में भी जान लिए, ठीक है। समाज और समाजशास्त्र दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। तो समाज की परिभाषा जानिए, समाज की परिभाषा और इसकी प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, समाज के क्या-क्या प्रकार होते हैं ये भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। तो समाज की परिभाषा भी बहुत सारे समाजशास्त्रियों ने अपने अपने अनुसार अलग-अलग प्रस्तुत की है। वहीं पर एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है मैका एवर तथा पेज, इन्होंने समाज की परिभाषा दी है कि समाज रीतियों यानी रीति रिवाजियों तथा कार्य प्रणालियों की अधिकार और पारस्परिक सहयोग की अनेक समूहों तथा भागों की मानव व्यवहार के नियंत्रणों और स्वाधीनताओं की व्यवस्था है यह सामाजिक संबंधों का जाल है। यानी कि जो समाज में संबंध रहते हैं, रिलेशन रहते हैं आपस में एक दूसरे के, उसका एक जाल है, एक नेट है, ठीक है, जिसमें सभी लोग एक दूसरे से बंधे होते हैं, ओके। और वहीं पर दूसरे प्रमुख विद्वान हैं जिनका नाम है पार्सन्स, इन्होंने कहा है कि भैया समाज मानव संबंधों की संपूर्ण जटिलता है, जहां तक कि वे साधन साध्य संबंधों, चाहे वो यथार्थ हो या ठीक है प्रत्यात्मक रूप से रूप में किए गए हों, कार्य करने से उत्पन्न होते हैं। तो ये इनके अनुसार है। और राइट से एक प्रमुख विद्वान है, इन्होंने कहा कि समाज केवल व्यक्तियों का समूह नहीं, या सम, समाज जो है केवल व्यक्तियों का समूह नहीं है, या समूह में रहने वाले व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों की एक व्यवस्था भी है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ व्यक्तियों का ग्रुप नहीं है, इसमें जो संबंध होते हैं, जो रिलेशन होता है, जो आपस में व्यवहार होता है, वो भी एक व्यवस्था के अंतर्गत यानी समाज आता है, ठीक है। व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों की एक व्यवस्था भी है, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं। इसी तर, इसी तरह अलग-अलग विद्वान के अनुसार अलग-अलग परिभाषा आप पढ़ लीजिएगा, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। और समाज की विशेषताएं भी तैयार कर लीजिएगा, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि समुदाय का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसकी विशेषताएं बताइए, समुदाय, समुदाय की परिभाषा या फिर अर्थ और इसकी विशेषताओं के बारे में। मैं आपको बता दूं, यदि आपको एग्जाम से पहले कोई बता दे कि ये ये प्रश्न आएगा तो आपको कितना अच्छा फील होगा। तो हम सिर्फ और सिर्फ वही काम कर रहे हैं, आपको वही चीज़ बता रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में सब प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है, वही हम आप काम, काम कर रहे हैं। एग्जाम से पहले आपको प्रश्न और उत्तर दोनों बता दे रहे हैं, ठीक है। तो आप समुदाय की परिभाषा और इसकी विशेषताओं के बारे में लिखेंगे। पहला परिभाषा है कि यदि समुदाय शब्द का विश्लेषण किया जाए, मतलब कि डिटेल में एक्सप्लेनेशन किया जाए, विश्लेषण किया जाए तो इसको लैटिन भाषा की कॉम तथा, ठीक है, म्यूनिस शब्द का योग कहा जा सकता है। प्रथम का अर्थ यानी कि कॉम का अर्थ है टुगेदर अर्थात एक साथ, और दूसरे यानी कि म्यूनिस का अर्थ है सर्विंग अर्थात सेवा करना, ठीक है। इस प्रकार समुदाय का अर्थ है साथ मिलकर सेवा करना, ठीक है, यानी कि साथ साथ मिलकर, चाहे समाज की सेवा हो, चाहे गवर्नमेंट की सेवा हो, या फिर किसी आम जनता की जो पब्लिक होती है उसकी सेवा हो, ठीक है। तो साथ साथ मिलकर ग्रुप में, ठीक है, एक तरीके से साथ साथ मिलकर सेवा करना किसी भी चीज़ की। किंतु समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से समुदाय का यह शाब्दिक अर्थ पर्याप्त नहीं है। समाजशास्त्रीय अर्थ में जब कुछ व्यक्तियों का समूह अपने समान उद्देश्यों की पूर्ति के लिए निश्चित भूभाग पर सामान्य जीवन व्यतीत करता है तो उसे समुदाय कहते हैं। और इसकी भी परिभाषा अलग-अलग जो विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग है। जैसे कि एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है, ठीक है, मेंजर, इन्होंने कहा कि एक समाज जो एक निश्चित भूभाग पर रहता है वो समुदाय कहलाता है, ठीक है। एक समाज जो एक निश्चित स्थान पर रहता है उसे ही समुदाय कहा जाता है। और वहीं पर किंग्सले डेविस ने कहा कि समुदाय सबसे छोटा व क्षेत्रीय समूह है जिसके अंतर्गत सामाजिक जीवन के सभी पहलू आ जाते हैं, यानी कि सभी जो पहलू मतलब दिन के जो दिनचर्या होती है पूरी की पूरी वो आ जाती है, ठीक है। जीवन दिनचर्या के अंतर्गत भाई हर दिन वही में आ जाएगा, यानी कि पूरा पूरा साल उसका पूरा जीवन, ओके। वहीं पर एक प्रमुख समाजशास्त्री हैं जिनका नाम है मैकाइवर एवं पेज, इन्होंने कहा है समुदाय को परिभाषित करते हुए कहा है कि समुदाय सामाजिक जीवन का वह क्षेत्र है जिसे सामाजिक समृद्धता की मात्रा द्वारा पहचाना जा सकता है। तो ये है कुछ बेसिक परिभाषाएँ अलग-अलग विद्वानों के अनुसार, आप पढ़ लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। समुदाय की विशेषता ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, तो इसको भी आप तैयार कर लेंगे। इसका उत्तर आप क्वेश्चन बैंक, इंटरनेट कहीं से भी आप ढूंढ के तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है संस्था। ये सारे क्वेश्चन पिछले सालों में रिपीटेड है, वही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। संस्था की परिभाषा दीजिए, ठीक है। तो संस्था की परिभाषा लिखेंगे कि सामाजिक जीवन के लिए समुदाय तथा समितियाँ जितनी महत्वपूर्ण है उतनी महत्वपूर्ण संस्थाएँ भी हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये कि सामाजिक जो जीवन है उसमें जितना महत्वपूर्ण आपकी समितियाँ हैं, ठीक है, और समुदाय हैं, उतना ही महत्वपूर्ण संस्थाएँ, संस्थाओं का भी है, ठीक है। समितियाँ कभी भी मनमाने ढंग से कार्य नहीं कर सकती। सभी समितियाँ कुछ विशेष कार्य प्रणाली तथा नियमों को ध्यान में रखते हुए अपने उद्देश्यों को पूरा करने का प्रयत्न करती हैं। सामान्य रूप से इन्हीं कार्य प्रणालियों अथवा नियमों की व्यवस्था को हम संस्था कहते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संस्था सामाजिक नियमों तथा कार्य प्रणालियों की वह व्यवस्था का नाम है जो सामाजिक मूल्यों के अनुसार व्यक्तियों को अपने उद्देश्य पूरा करने की अनुमति देती है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे संस्था। संस्था एक पूरा तरीके से कहते हैं कि हब है, ठीक है, कोई इंस्टीट्यूट है जिसके अंतर्गत इन सभी का पूरा का पूरा जानकारी, प्रोसेस और अध्ययन किया जाता है संस्था के अंतर्गत। संस्था का अर्थ परिभाषा पढ़ लीजिएगा और इसकी परिभाषा अलग-अलग हमारे समाजशास्त्री अलग-अलग विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग आप ये भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रश्न पिछले बार रिपीटेड है और ये प्रश्न आपके अति लघु दीर्घ उत्तर किसी में पूछे जा सकते हैं। संस्था की परिभाषा भी मैंने आप लोगों के समस्त रख दी है क्वेश्चन, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है।
अब समिति आ जाएगा भैया, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में एसोसिएशन। समिति की परिभाषा, समिति की प्रमुख विशेषताएं, ये आप तो तैयार कर लेना है, ठीक है। इसका उत्तर लिखेंगे कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। सामाजिक प्राणी होने के नाते मनुष्य की अनेक प्रकार की इच्छाएं भी होती हैं भैया, ठीक है, और वह सभी इच्छाओं की किसी न किसी तरह पूर्ति करने का प्रयत्न करता है। तो भैया समाज है, समाज में बहुत सारे तरीके के प्राणी लोग रहते हैं, अनेक अनेक, और सभी की इच्छा अलग अलग है, ठीक है, और उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए लोग लगातार कार्य करते रहते, प्रयास करते रहते। जैसे कि हमारी इच्छा है कि हमारा एक, भाई मैं पर्सनली अपनी इच्छा बता दे रहा हूँ, ठीक है, मेरा पर्सनली एक अच्छा सा घर हो, लग्जेरियस कार हो, ठीक है, और दो चार बॉडीगार्ड हो, ठीक है। तो इसी के लिए हम प्रयत्न कर रहे हैं कि हमारा अच्छा खासा घर और बेटर बन जाए, ठीक है, और हमारे पास फोर व्हीलर हो जाए, टू व्हीलर अच्छी हो जाए, ठीक है, और भी गाड़ियाँ हो जाएँ। तो ये हो गई मनुष्य की इच्छाएँ। और अलग अलग मनुष्य की अलग अलग इच्छा होती है। जैसे कोई चाहता है कि हमारी नौकरी लग जाए, उसके बाद नौकरी के बाद हम शादी करेंगे। बहुत सारे कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि हमारे पास कुछ पैसे आ जाए जिससे हम अपना बिजनेस करें। बहुत लोग कह रहे हैं कि हम बी टेक कर लें, एम टेक कर लें, ठीक है, हमारी टीचिंग लाइन में ज्वाइनिंग हो जाए। तो सभी इच्छाएँ अलग अलग होती है। तो इस प्रकार लिखेंगे समिति के बारे में, पूरी परिभाषा प्रस्तुत है और इसकी विशेषताएं और परिभाषा तैयार कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। सामाजिक समूह को परिभाषा दीजिए, समाज सामाजिक समूह की परिभाषा दीजिए, विशेषताओं को बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल का प्रश्न है, ठीक है, ओके। और अलग अलग जो हमारे समाजशास्त्री अलग अलग विद्वान हैं उनके अनुसार इसकी भी परिभाषा अलग अलग ही है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव एवं पशु समाज में, मानव एवं पशु समाज से आप क्या समझते हैं, इनकी विभिन्न आवश्यकताओं की व्याख्या कीजिए। मानव समाज की विशेषताएं तथा पशु समाज की विशेषताएं, ऐसे आपको प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। मानव समाज किसे कहते हैं, पशु समाज किसे कहते हैं, मानव तथा पशु समाज में अंतर बताइए, दोनों की विशेषताएं बताइए, ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। और ये सारे क्वेश्चन जो मैं आज, आज की इस वीडियो में बता रहा हूँ, ये सारे पिछले साल 2020, 21, 22, 23 में पूछे जा चुके हैं और रिपीटेड हैं, इसलिए मैं आपको 2023 और 24, 25, 26 के सेशन के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। और इसका उत्तर लिखेंगे कि मानव और समाज दोनों एक सिक्के के दो पहलू कह सकते हैं, या फिर एक दिन के दो पहलू कह सकते हैं, सुबह और शाम। यद्यपि सिक्के के दोनों पहलुओं की आकृति भिन्न होती है, किंतु एक की अनुपस्थिति दूसरे के लिए असाध्य है। इसी प्रकार मानव और समा, समाज संबंध कहा जा सकता है, मानव और समाज का संबंध कहा जा सकता है। जहाँ मानव का अस्तित्व है वहाँ समाज का भी, अर्थात समाज का इतिहास उतना ही पुराना है जितना मानव का है, ठीक है। यानी कि दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेट खाते हैं। जैसे कि दिन है तो रात है, रात है तो दिन है, ठीक है, रात के बिना दिन नहीं है, दिन के बिना रात नहीं है। इसी तरह इसमें भी दोनों का पॉसिबल या फिर दोनों का होना ज़रूरी है। और केवल व्यक्ति ही एक ऐसा प्राणी नहीं है जो समाज में रहते हैं, अपितु चींटियाँ, दीमक, बंदर, लंगूर, ठीक है, जानवर, पशु, पक्षी, ठीक है, ये सभी अन्य जीव भी समाज में रहते हैं जो कि समाज के नाम से इनको भी जाना जाता है। इनकी भी एक समाज होती है जिसको पशु समाज कहा जाता है। यद्यपि मानव निम्न प्राणियों से विकसित हुआ है, परंतु इसका अर्थ यह कदापि नहीं है कि मानव तथा पशु समाज एक ही है, ठीक है। मानव और पशु समाज एक ही है, इस बात की पुष्टि नहीं हुई, लेकिन उनका जो प्राणी है वो कहीं ना कहीं जानवर से इसकी उत्पत्ति हुई है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बंदरों से, ओके। उसके बाद इसी तरह पूरा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया, पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब आ जाएंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पशु समाज की कुछ विशेषताएं जो कि आपको ध्यान रखना है। पशुओं में श्रम विभाजन अपेक्षाकृत कम पाया जाता है, कार्य तथा स्थित पद का भी ज्ञान होता है, सहयोग पाया जाता है, व्यवहार संबंधी कोई कठोर नियम नहीं होते हैं, कुछ समय तक ऊंच नीच की भावना भी पाई जाती है, समानता तथा एकरूपता भी होती है। पशु में रक्षा करने का साधन केवल शरीर, सींग, दांत, जबड़ा आदि होता है, ठीक है, मतलब शरीर और सींग और इन्हीं के माध्यम से अपनी रक्षा करते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे, कुछ विशेषताएं हैं पशु समाज की, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। परिवार किसे कहते हैं, संयुक्त परिवार किसे कहते हैं, परिवार की परिभाषा बताइए, ठीक है, परिवार के प्रकार बताइए। ध्यान से सुनेंगे, पहला क्वेश्चन इस प्रकार का आ सकता है कि परिवार का अर्थ परिभाषा बताइए। दूसरा प्रश्न आपको दिख सकता है कि परिवार की विशेषताएं बताइए। तीन नंबर क्वेश्चन दिख सकता है कि परिवार की प्रकार बताइए। और नंबर चार आपको दिख सकता है कि ठीक है, हिंदू परिवार के बारे में बताइए, ठीक है, परिवार की प्रकार बताइए। इस प्रकार आपको प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, तो ध्यान रखेंगे। सबसे पहले जानते हैं फैमिली यानी कि परिवार के बारे में, और एक क्वेश्चन और ज्वाइंट फैमिली, ठीक है, यानी कि ज्वाइंट फैमिली मतलब संयुक्त परिवार, ये भी बड़ा हार्ड लेवल का क्वेश्चन जो कि लगातार आया है, तो संयुक्त परिवार के बारे में भी आपको तैयार करना है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। परिवार फैमिली शब्द जो है इसका जो स्टार्टिंग है वो लैटिन भाषा, ठीक है, फॉर्मुलियस से हुआ है, और जो एक ऐसे समूह के लिए प्रयुक्त हुआ है जिसमें माता पिता, बच्चे, नौकर और दास हों, ठीक है। साधारण अर्थ में विवाहित जोड़े को परिवार की संज्ञा दी जाती है, किंतु समाजशास्त्रीय दृष्टि से यह परिवार शब्द का सही उपयोग नहीं है, ठीक है। परिवार में पति पत्नी एवं बच्चों का होना आवश्यक है। परिवार का मतलब ये हुआ आपके माता पिता, बच्चे, नौकर, दास, ये सभी इसमें इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। और कभी-कभी इसका अर्थ यह नहीं होता कि सिर्फ पति पत्नी हो, ठीक है, इसमें बच्चे और दास और आपके घर के और भी सदस्य शामिल होते हैं, ठीक है। और इसकी जो परिभाषा है वो अलग-अलग विद्वान के अनुसार अलग-अलग प्रस्तुत है, जैसे मेकाइवर के अनुसार इसकी परिभाषा है, किंगस्ले डेविस के अनुसार है, ठीक है, आर्गन एंड कॉफ के अनुसार है। अलग-अलग परिभाषा आप पढ़ लीजिएगा, काफ़ी हार्ड लेवल का क्वेश्चन एग्जाम के लिए जरूर तैयार करके जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आपके समक्ष प्रस्तुत है कि नातेदारी व्यवस्था को परिभाषित कीजिए। नातेदारी क्या होती है, नातेदारी का परिभाषा बताइए, ठीक है।
तो नातेदारी व्यवस्था एकमात्र एक ऐसा आधार है जिसके द्वारा व्यक्ति कुछ लोगों को अपना समझकर उनसे अनौपचारिक संबंध स्थापित करता है तथा अपने मानसिक जीवन को स्वस्थ बनाने के अवसर प्राप्त करता है। यही कारण है कि मानव शास्त्र तथा समाजशास्त्र के अंतर्गत नातेदारी संबंधों के अध्ययन को महत्व प्रदान किया गया है, ठीक है। और नातेदारी व्यवस्था का अर्थ एवं परिभाषा, समाज में कोई भी व्यक्ति अकेला रहकर जीवन नहीं व्यतीत कर सकता जबकि उसके कुछ संबंध ना हो, चाचा चाची मामा मामी, ठीक है, नातेदारी में मौसी मौसा मामा, ठीक है, फूफा बुआ, ठीक है, ये सब होना ज़रूरी है और वो अकेले जीवन नहीं व्यतीत कर सकता, ठीक है, अकेले। तो इसी के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन ये भी कई बार आ चुका है और अलग-अलग अनुसार इस मतलब कि अलग-अलग जो हमारे प्रमुख विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा है, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आपको सभी सारे क्वेश्चन के बारे में जानकारी हो, इसलिए हम आपको बेसिक परिचय दे रहे हैं बस, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि विवाह की परिभाषा दीजिए, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। पहला क्वेश्चन आ सकता है कि विवाह की परिभाषा दीजिए, विवाह का अर्थ बताइए। पहला क्वेश्चन विवाह की परिभाषा, दूसरा क्वेश्चन विवाह का अर्थ बताइए, विवाह की विशेषताएँ बताइए, ठीक है। और क्वेश्चन आ सकता है कि विवाह का उद्देश्य क्या है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आ सकता है कि हिंदू जो धर्म के विवाह होते हैं, ठीक है, उनके बारे में बताइए, ठीक है, हिंदू विवाह के बारे में, ठीक है। तो ये प्रश्न आपको इस प्रकार पांच प्रकार के अन्य प्रश्न देखने को मिल सकते हैं विवाह से ही संबंधित, ठीक है। तो विवाह की परिभाषा के बारे में पहले जानते हैं, ठीक है। तो विवाह एक सामाजिक संस्था है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। मानव के विभिन्न प्राणी शास्त्रीय आवश्यकताओं में यौन संतुष्ट एक आधारभूत आवश्यकता है। मानव के अतिरिक्त अन्य प्राणियों की यौन इच्छाओं की पूर्ति का आधार अशांत भी सामाजिक एवं सांस्कृतिक है। यौन इच्छाओं की संतुष्टि ने ही विवाह, परिवार तथा नातेदारी संस्थाओं को जन्म दिया है, यानी कि यौन की इच्छाओं की संतुष्टि से ही विवाह, ठीक है, विवाह भाई भाई एक तरीके से ये भी उद्देश्य है यौन इच्छाओं की संतुष्टि करना विवाह का उद्देश्य है, ठीक है। तो विवाह हो जाएगा, फिर भाई परिवार यानी कि बच्चे होंगे, फिर रिश्तेदारी भी बढ़ेगी, वहीं से आपके ये इन सभी का जन्म हो जाएगा, ठीक है। तो परिवार के बाहर भी यौन संबंध संभव है, ठीक है, परिवार के बाहर भी यौन संबंध संभव है, किंतु समाज इसे मान्यता नहीं देता है। विवाह का उद्देश्य सदैव यौन संतुष्टि नहीं होता है, वरन कभी-कभी तो ये केवल सामाजिक सांस्कृतिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए भी किया जाता है। कभी-कभी मतलब कि यही गारंटी नहीं है कि भाई विवाह का जो उद्देश्य है यौन संतुष्टि है बस, इसका जो उद्देश्य ये भी है कि समाज के कुछ रीति रिवाज या समाज के कुछ कल्चर के उद्देश्य होते हैं उनकी पूर्ति के लिए भी किया जाता है, ठीक है, समाज में विवाह। ओके, विवाह का शाब्दिक अर्थ है, ठीक है, वधू को वर के घर ले जाना। अतः विवाह मान्यता प्राप्त तरीके से स्त्री पुरुष की यौन संबंधी आवश्यकताओं के पूर्ति करने, उसे एक निश्चित ढंग से नियंत्रित करने व बच्चे को जन्म देने की व्यवस्था है। दूसरे शब्दों में विवाह वह संस्था है जिसके द्वारा स्त्री व पुरुष का यौन संबंध समाज द्वारा मान्य तरीकों से व्यवस्थित होता है, ठीक है, तथा परिवार को बसाने और बच्चों को जन्म देने का उद्देश्य पूरा किया जाता है। तो इस प्रकार आप इसके बारे में लिखेंगे। बहुत ही सिंपल परिभाषा मैंने दे दी, बहुत ही मतलब साफ साफ शब्द, यानी कि बहुत ही छोटे और एकदम नॉर्मल शब्द मैंने प्रस्तुत किए हैं उत्तर में ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। वहीं पर एक प्रमुख विद्वान है और समाजशास्त्री जिनका नाम है बोगार्डस, इन्होंने कहा कि विवाह स्त्रियों और पुरुषों को पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने वाली संस्था है, ठीक है। विवाह जो है वो स्त्री और पुरुष को पारिवारिक जीवन एक हो जाए उसी वाली प्रवेश करने की एक संस्था है, इन्होंने कहा है, ठीक है। और वहीं पर जेकब तथा अस्टर्न ने कहा विवाह एक अथवा अनेक पति तथा पत्नी के सामाजिक संबंध का नाम है। विवाह इस संस्कार का भी नाम है जिसके द्वारा पति पत्नी आपस में सामाजिक संबंध में बंधे रहते हैं। तो अलग-अलग हमारे विद्वान के अनुसार अलग-अलग परिभाषा जो कि आपको ध्यान रखना है। वहीं पर विवाह के कुछ उद्देश्य हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। पहला है यौन की इच्छाओं की पूर्ति करना। भाई परि जब आपकी शादी हो जाएगी, विवाह हो जाएगा तो परिवार की भी स्थापना होगी, ये भी उद्देश्य है, ठीक। परिवार की स्थापना करना, वैध संतानें की उत्पत्ति, ठीक है, और नैतिक गुणों का विकास करना, ये सब होते हैं विवाह के उद्देश्य, ठीक है। ध्यान रखना है धार्मिक और सामाजिक उद्देश्य की पूर्ति, यानी कि धर्म भी कहता है और समाज भी कहता है, ठीक है। उसका भी उद्देश्य है कि शादी हो, तो ये भी आपका एक उद्देश्य के अंतर्गत आ जाएगा विवाह। तो इस प्रकार लिखेंगे, बहुत ही हार्ड लेवल क्वेश्चन आएगा जरूर, ओके। इसमें आपके शिक्षा पे बिजड़ा क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखेंगे, इसको भी आपको तैयार कर लेना समाजशास्त्र में, ठीक है। धर्म की परिभाषा तथा धर्म की विशेषताएं, ये भी क्वेश्चन हार्ड लेवल का जो कि एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। एक विशेष ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर, एक विशेष शक्ति पर विशेष, ठीक है, एक विशेष शक्ति पर विश्वास ही धर्म है, मतलब कि मतलब कि विश्वास एक तरह, मतलब कि एक विशेष व्यक्ति, कोई विशेष व्यक्ति उसका विश्वास ही एक धर्म है। और शक्ति मानव शक्ति से आवश्यक रूप श्रेष्ठ होती है। इस विश्वास का एक भावनात्मक संवेदता, ठीक है, संवेगात्मक आधार भी होता है, जैसे कि उस संबंध में भय, उसके दंड का भय है। साथ ही उस व्यक्ति के प्रति श्रद्धा, भक्ति अथवा प्रेम भाव भी धर्म का एक अन्य आवश्यक अंग है। तो धर्म मतलब कई चीज़ों में देखने को मिल सकता है, प्रेम में और प्रतिस्पर्धा में, किसी के प्रति रिलेशन में, ठीक है। तो ये आपको इस प्रकार परिभाषा लिखनी है और उसके बाद कुछ विशेषताएं भी वो भी आपको ध्यान रखना है। और अलग-अलग हमारे विद्वान उनके अनुसार अलग-अलग धर्म की परिभाषा, जैसे कि एडवर्ड टाइलर ने कहा कि धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है, ठीक है, आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास ही धर्म है। राज्य और समाज में अंतर, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संस्कृत यानी कि जिसको आप रीति रिवाज कल्चर बोलते हैं, ये भी हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। रीति रिवाज कल्चर, ठीक है, ये परिभाषा बताइए और विशेषताएं भी बताइए। तो विभिन्न विद्वानों ने संस्कृत यानी कल्चर को अलग-अलग ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास किया है, यानी जो संस्कार होते हैं और अलग-अलग जो हमारे विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा है। जैसे कि बोगार्डस विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि संस्कृत किसी समूह के कार्य करने व सीखने की समस्त विधियों को कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। बहुत सारे अलग-अलग परिभाषाएं आप तैयार कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। सांस्कृतिकरण लगातार परीक्षा में आने वाला क्वेश्चन हमेशा आता है, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उत्तर भी प्रस्तुत है आप सभी के समस्त सामाजिक प्रक्रिया, ये सब आपको लघु उत्तर और दीर्घ उत्तर में देखने को मिलेंगे ये वाले क्वेश्चन, ठीक है। सामाजिक प्रक्रिया किसे कहते हैं, परिभाषा बताइए, ठीक है, और विशेषताएं बताइए, ओके। और अलग अलग परिभाषा इसकी भी है। संघर्ष और प्रतिस्पर्धा, ये भी दोनों हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। संघर्ष की परिभाषा, प्रतिस्पर्धा किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा, और दोनों में चार चार अंतर देखिए यहाँ पर प्रस्तुत है, तैयार कर लीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। प्रतिस्पर्धा की प्रमुख कुछ विशेषताएं उनके बारे में बताइए, ये भी देखिए प्रश्न का उत्तर प्रस्तुत है, ठीक। कुछ विशेषताएं जैसे कि दो या दो से अधिक व्यक्ति या समूहों का होना प्रतिस्पर्धा की विशेषता है, ठीक है। दूसरा या तीसरे पक्ष का होना अनिवार्य है प्रतिस्पर्धा में। अचेतना प्रक्रिया, ये कुछ प्रतिस्पर्धा की विशेषताएं जो कि आपको ध्यान रखना है। सतमीकरण, ये नया नया क्वेश्चन आ रहा है, लगातार नहीं पूछा जाता, कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, ओके। सामाजिक संरचना जो कि ये आपके लघु उत्तर दीर्घ उत्तर में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। सामाजिक संरचना से जुड़ा क्वेश्चन, और समाजशास्त्र में सामाजिक संरचना की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग हर्बर्ट स्पेंसर जो हैं, इन्होंने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ सोशियोलॉजी में किया है। इसी क्रम में इमाइल दुर्खीम ने अपनी कृति the rules of sociological method में इस अवधारणा का प्रयोग किया है। किसका? सामाजिक संरचना का, ओके, ठीक है, अवधारणा का प्रयोग किया, किंतु दोनों विद्वानों ने सामाजिक संरचना की स्पष्ट व्याख्या नहीं की है। इस अवधारणा पर विस्तृत विचार प्रकट करने वाले विद्वान रेडक्लिफ ब्राउन, कार्ल्स मैनफीम, ठीक है, मैनहीम, नेडल, मर्टन, पार्सन्स, जॉनसन तथा मैकाइवर आदि प्रमुख हैं, ठीक है। और संरचना की परिभाषा, सामाजिक संरचना की परिभाषा दोनों तैयार कर लेंगे, ओके। अगला प्रश्न है कि सामाजिक स्तरीकरण, जो कि लगातार प्रश्न परीक्षा में आ ही रहा है, लगातार सामाजिक स्तरीकरण किसे कहते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए, प्रमुख, ठीक है, कारण बताइए, या फिर हो सकता है प्रश्न आ जाए इसके बारे में वर्णन कीजिए, ठीक है। अलग अलग तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। सब पहला तो आपको सामाजिक स्तरीकरण की परिभाषा, इसका अर्थ और इसकी विशेषताएं, इन तीन पॉइंट पर जरूर ध्यान देना है, ओके। ओके, अगला क्वेश्चन, और इसकी परिभाषा अलग अलग विद्वान के अनुसार अलग अलग है, ओके। अगला क्वेश्चन सामाजिक गतिशीलता, ये भी दीर्घ उत्तर में पूछा जाने वाला कई बार प्रश्न आ चुका है। सामाजिक गतिशीलता के प्रकार बताइए, ठीक है, परिभाषा बताइए, ठीक है। और समाज शास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, ये भी कई बार प्रश्न परीक्षा में आ चुका है। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य की परिभाषा दीजिए, ठीक है, और उसके सामाजिक विज्ञानों के बीच संबंध बताइए, विशेषताएं बताइए, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, ओके। तो इसी प्रकार आपको आज की इस वीडियो में जो मैंने क्वेश्चन बताया, इसी प्रकार आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में। मैं आपको फिर से गारंटी दे रहा हूँ, इन भी प्रश्नों को उत्तर अगर आप जो जो मैंने बताए प्रश्न उत्तर, इनको अगर आप अच्छे से तैयार करके जाते हैं तो ये तो पचहत्तर नंबर का आपका पेपर होता है, ठीक है, तो गारंटी है आप कम से कम साठ से पैंसठ नंबर आसानी से ला पाएंगे गारंटी के साथ। और ये जो पीडीएफ है क्वेश्चन आंसर वाली, ये आपको Telegram व्हाट्सअप दोनों पे प्रोवाइड करेंगे, तो जो छात्र हमें मैसेज करेंगे उनको प्रोवाइड करा देंगे। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।